Dear student, today we will see how to write C program and how to compile it by using JDoodle online compiler. इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, गूगल में आप सिंपली टाइप कीजिएगा JDoodle online C compiler। तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा online C compiler IDE JDoodle। यहाँ पर आईडीई का फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। यहाँ आप क्लिक कीजिएगा सिंपली, तो देखिए ऑनलाइन c compiler आपका यहाँ ओपन हो चुका है और यहाँ पर पहले से प्रोग्राम लिखा गया है। इस प्रोग्राम के बारे में आपको मैं बताऊंगा। यहाँ पर कमांड लाइन आर्गुमेंट का बॉक्स है। कमांड लाइन आर्गुमेंट के बारे में भी आपको मैं अपने वीडियो में बताऊंगा। और यहाँ देखिए S T D in input box है। रन टाइम में इनपुट करने के लिए ये बॉक्स हेल्पफुल है। और इसके नीचे जो है ये एग्जीक्यूट का बटन है। यहाँ जो ब्लैक कलर का आपको दिख रहा है ये आउटपुट टर्मिनल है। यहाँ थ्री बटन दिख रहा है। थ्री बटन को क्लिक करने के बाद अब देखिए आपको डिफरेंट ऑप्शन मिल रहा है, new project, my project, execute history, collaborate, save, save as. तो यहाँ पर बहुत सारा डिफरेंट ऑप्शन आपको दिख रहा है। यहाँ डार्क थीम है, अगर ये थीम को आप डार्क करना चाहते हैं तो देखिए आप यहाँ पर डार्क थीम कर सकते हैं। तो ये डार्क थीम आपको दिख रहा है, ठीक है। डार्क थीम जो है इसे आप हटाना चाहते हैं तो ये रिमूव भी हो सकता है। और यहाँ पर इसके नीचे देखिए फॉन्ट साइज 20 सिलेक्टेड है। जो भी फाइल आप बना रहे हैं वो फाइल आप लोकली सेव भी कर सकते हैं। इसके लिए आपके पास सेव ऑप्शन भी है। तो इस आईडी में सी का प्रोग्राम आप लिख सकते हैं, लेकिन इसके लिए मोबाइल डेटा की ज़रूरत पड़ेगा आपको। यहाँ पर एग्जीक्यूट बटन को प्रेस करने के बाद जो आपको आउटपुट मिलेगा, देखिए आउटपुट जो दिख रहा है sum equal to x plus y equal to thirty five, output मिल गया आपको। स्टूडेंट, एक सिंपल सा प्रोग्राम मैंने लिखा है दो नंबर को ऐड करने के लिए। इसके लिए तीन वेरिएबल ए बी सी लिया जा रहा है। प्रिंटफ स्कैनएफ फंक्शन के बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा। इस प्रोग्राम के थ्रू हम लोग टेस्ट करते हैं कि ऑनलाइन में ये compiler किस तरह से काम करता है। तो इस प्रोग्राम को रन करने के लिए आपको इनपुट बॉक्स में, तो सपोज कीजिए S T D in input box में 45 एंड 65 इनपुट किया जा रहा है।
अब यहाँ पर एग्जीक्यूट बटन को प्रेस करता हूँ। यहाँ पर ए में इनपुट किया गया है 45, बी में इनपुट किया गया है 65 और आउटपुट में आपको मिल रहा है सम इज 110। तो 110 जो है ये आउटपुट आपको सही नज़र आ रहा है। तो student, online C compiler ID यानी JDoodle के थ्रू आप कभी भी कहीं भी मोबाइल में सी प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। आई होप कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर आप इस वीडियो के हेल्प से ऑनलाइन Compiler में सी प्रोग्राम को रन करते हैं तो कमेंट लाइन में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसी के साथ मैं वीडियो को एंड कर रहा हूँ। Thank, thank you for watching my video.